बहुत ही सिंपल तरीके से कम तेल कम मसाले में आज हम चटपटी ग्वार आलू की sabji बना रहे हैं, जिसे आप प्लेन दाल राइस के साथ खाइए, रोटी पराठा के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। चलिए इसे अब हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने 250 ग्राम gawar लिए हैं, जिसे हाथों से तोड़कर अच्छे से हमने इसे धो लिए हैं। तीन बड़े साइज़ के आलू हैं, जिसे छील कर धोकर इस तरह से छोटे टुकड़ों में हमने कट किए हैं। यहाँ पर एक चम्मच तेल रखे गर्म होने के लिए। सब्जी हम सिर्फ एक चम्मच तेल में बनाएंगे। इसमें पाव चम्मच जीरा डालेंगे, जीरा को तड़का लेंगे। फिर एक मीडियम साइज़ का प्याज है, जिसे हमने छोटे टुकड़ों में कट किए हैं। प्याज हल्का सॉफ्ट हो जाए बस उतना ही पकाना है, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा सॉफ्ट करना है। फिर इसके अंदर हम कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। फिर इसमें अदरक लहसुन कूटा हुआ डालेंगे। आधा इंच अदरक है, आठ से दस कली लहसुन है, जिसे हमने खलबत्ते में कूट लिए हैं। अदरक लहसुन का कच्चापन चला जाए तब तक हम इसे भूनेंगे। अदरक लहसुन का कच्चापन देखिए चला गया है, बस इतना ही भुनना है। अब इसी समय इसमें हम आलू डाल देंगे। फिर यहाँ पर हमने gawar लिए, gawar को डाल देना है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल के अंदर सब्जी अच्छे से gawar और आलू मिक्स कर लेना है और किसी भी मसाले का अभी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसे हम ढक देंगे। ढक कर कम से कम पाँच से छः मिनट मीडियम आंच पर हम पकाएंगे। फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट सब्जी हमारी तेल में ही पक जानी चाहिए, इतना हमने इसे पका लिए है। इस तरह से सब्जी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसमें हम छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक डालेंगे और दो टमाटर हैं जिसे हमने छोटे टुकड़ों में कट किए हैं, इसका सारा भी हमने निकाल लिए है। सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अलावा हम किसी भी और मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे। सब्जी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। मसाले देखिए सब अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। इसे हमने दो से तीन मिनट भून ली है। मसाले को दो से तीन मिनट भुनना बहुत ज़रूरी है। फिर इसमें हम पानी डालेंगे। सिर्फ आधा गिलास पानी का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि सब्जी हमें सूखी बनानी है। फिफ्टी परसेंट सब्जी हमारी तेल में पक चुकी थी। फिफ्टी परसेंट सब्जी आधा गिलास पानी में मीडियम आंच पर पक जाएगी। अब इसे हम ढक देंगे और ढक कर जब तक आलू पूरी तरह से न पक जाए, gawar न पक जाए, तब तक हम सब्जी को पका लेंगे। देखिए पानी पूरा सूख जगह गया है। एक आलू हम कट करते हैं, आलू भी आसानी से कट गया। अब इसमें हम हरी धनिया डाल देंगे, गैस को बंद कर देंगे और मिक्स कर लेना है। एक बार आप ग्वार आलू की sabji इस तरह का ज़रूर बनाइए। रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए। मैं आपको याद दिला दूँ, चैनल पर नए हो तो Cook with Manorama चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी नई नई आने वाली मज़ेदार रेसिपी के लिए। अब इसे हम सर्व करेंगे। गर्मा गर्म ग्वार आलू को आप सर्व करिए, गर्मा गर्म राइस रोटी के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय, टेक केयर।